नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel kuwal Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जो ssc gd और CET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक टॉपिक है reasoning का पासा, उसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको और उसका कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आज की इस क्लास में हम देखने वाले हैं। तो आप एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा, क्योंकि आज की इस सेशन में हम कंप्लीट जिस भी प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं डाइस से या पासा से, उन सबको आज देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करें अपन डाइस की। दोस्तों डाइस की बात करें तो डाइस को सबसे पहले हिंदी में पासा कहा जाता है और हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता है एक या दो, ठीक है। हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन इससे पॉइंट से बनते हैं, इस लेसन से बनते हैं। तो आज हम इसी के बारे में, ये वीडियो कंप्लीट इसी के बारे में होने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसका जो एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा वो क्वेश्चन बनता कहाँ से। देखिएगा दोस्तों, डाइस से जो क्वेश्चन बनते हैं वो दो टाइप से बनता है। पहला बनेगा क्लोज डाइस से। पहला कहां से क्वेश्चन बनेगा? क्लोज डाइस से, या आप इसे कह सकते हैं बंद पासे से, ठीक है, बंद पासे से, ठीक है। दूसरा अगर अपन बात करें तो क्वेश्चन कहां से बनता है? ओपन डाइस से, या अगर अपन कहें तो एक क्वेश्चन कहां से बनेगा? खुले पासे से, ठीक है, खुला पासा आप इसे कह सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जो देखने वाले हैं वो बंद पासे की जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में उन सबको देखने वाले हैं। हम उससे पहले कुछ बेसिक चीजें सीख लेते हैं कि अगर क्वेश्चन में बंद पासे से अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है, अगर एग्जाम में बंद पासे से कोई क्वेश्चन आ रहा है तो हम उसे सोल्व करने के लिए क्या क्या चीजें ध्यान रखते हैं, क्या क्या नियम अपने को उसके लिए ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले बात कर ले, देखो बंद पासे से क्वेश्चन आएगा वो तीन टाइप से क्वेश्चन बनेगा मेनली। देखो पहला टाइप ये है कि आपको एक पासा दे दिया होगा, ठीक है, आपको एक पासा दे दिया होगा, जैसे 1 2 3, आपसे पूछेगा इस 3 के विपरीत फलक पे कौन सा अंक होगा। शॉर्ट सा क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको एग्जाम में, एक डाइस दिया जाएगा, आपको पूछा जाएगा जैसे इसमें 1 2 3, इस 3 के अपोजिट में क्या होगा। दूसरा जो टाइप बनता है वो ऐसा बनेगा मेरे भाई कि आपको दो डाइस दे दिए जाएंगे, ठीक है, आपको दो डाइस दे दिए और आपसे पूछेंगे कि जैसा इसमें दिया 1 2 3, इसमें दिया 3 4 5, आपसे पूछेंगे कि इस 4 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। सेकंड जो क्वेश्चन बनता है वो ऐसा बनेगा, मतलब एक तो एक पासे से क्वेश्चन बनेगा, एक दो पासे आ जाए। तीसरा क्वेश्चन इसमें यह है कि आपको दो भी नहीं दे, एक भी नहीं दे और डाइस की संख्या ही कितनी दे दे, 3 दे दे। डाइस की संख्या ही कितनी दे दे, 3 दे दे, और आपसे पूछ ले कि इस 4 के विपरीत में कौन सा अंक होगा, इस 4 के विपरीत में कौन सा अंक होगा, इस 4 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। तो मेनली ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको, या तो एक पासा दे देगा, आपसे पूछ लेगा कि इस अंक के विपरीत में कौन सा अंक होगा। सेकंड की आपको दो पासे दे दिए, दोनों में से आपसे पूछ लिया कि इसके विपरीत में क्या होगा। तीसरा आपको तीन पासे दे दिए और आपसे पूछा गया कि किसी भी एक के विपरीत में कौन सा अंक होगा। तो हम इनको देखते हैं। सबसे पहले देखो कुछ नियम है, वो नियम यह है कि अगर एग्जाम में आपके पास में क्या आए, एक पासा आए, एग्जाम में आपके पास एक पासा आए तो आपको क्या करना है। देखिएगा एग्जाम में अगर आपके पास एक पासा आए, जैसे एग्जाम में ये पासा आ गया आपके पास, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 है ये, ठीक है, इसमें दिया 1 2 3, तो आपसे पूछा 3 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। आपसे क्या पूछा, इस 3 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। जब भी सिंगल डाइस से क्वेश्चन आए, आपसे 1 2 3 दिया, आपसे पूछा इस 3 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। आपको कुछ नहीं करना, जब भी आपकी एग्जाम में सिंगल डाइस से क्वेश्चन आए आपको क्या करना है, इन तीनों को आपस में जोड़ना, इन तीनों को आपस में जोड़ना है। अगर इन तीनों को आपस में जोड़ने से अगर कहीं पे 7 बन रहा है, समझना बात को, अगर 7 बन रहा है तो उसका अलग टाइप से आंसर देंगे अपन। अगर 7 बन रहा है तो उसका अलग टाइप से आंसर देंगे। अगर 7 नहीं बन रहा, अगर 7 नहीं बन रहा है तो उसका अलग टाइप से आंसर देंगे, ठीक है। अगर 7 बन रहा है तो उसका अलग टाइप से आंसर देंगे, अगर 7 नहीं बन रहा तो उसको अलग टाइप से आंसर देंगे। देखिएगा एक क्वेश्चन तो मेरे पास में ये है, इसको इन तीनों को आपस में जोड़ने से कहीं 7 नहीं बन रहा तो हम यो अपना सेकंड मेथड है इससे आंसर देंगे। एक क्वेश्चन और लिखता हूं मैं, क्वेश्चन दिया मैंने आपको, यहां पे है 2 5 7, आपके पास में 2 5 7, आपसे पूछा इस 7 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। अब देखिएगा इन दोनों को यूज कैसे करते हैं। अगर 7 नहीं बन रहा ना तो आपको क्या करना है, जो आपसे पूछा, जैसे आपसे 3 पूछा है तो इस 7 में से क्या करना, 3 माइनस करना है और जो बचा वही क्या होगा आपका आंसर होगा, वही क्या होगा आपका उत्तर होगा। अगर 7 नहीं बन रहा तो जिसका विपरीत आपसे पूछा गया है 7 में से उस संख्या को माइनस कर लेंगे तो आपका जो बचेगा वही क्या होगा आंसर। आपसे मान लीजिए पूछा 1 के विपरीत में क्या है, 7 में से माइनस 1 किया, अपना आंसर क्या बना 6। आपसे पूछा इस 2 के विपरीत में क्या है, 7 में से 2 माइनस किया, कितना बचा अपने पास में 5। तो इस प्रकार से आपको एक तो ये चीज ध्यान रखनी है, अगर 7 बन रहा है उस हिसाब से आंसर देना है, अगर 7 नहीं बन रहा तो उस हिसाब से आंसर देना है। अब चलते हैं अपन सेकंड जो अपना क्वेश्चन है उसकी साइड में। देखो हमने जब इनको तीनों को आपस में ऐड किया, इन तीनों को जब हमने आपस में ऐड किया तो देखिएगा यहां 2 है, सॉरी यहाँ पे 6 है, ठीक है, यहाँ पे 6 है, यहाँ 2 है, यहाँ 5 है। जब हम 2 और 5 को ध्यान से ऐड करते हैं तो अपने पास में 7 बन गया। क्या 7 बन जाए, जहां कहीं भी 7 बन जाए तो आपको ये करना है कि जैसे आपसे पूछा है, यहाँ पे आपके पास में है 2, 5 और 6, आपसे किसी के भी विपरीत पूछा जाए, आपसे किसी के भी विपरीत पूछा जाए, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन में आपके यहाँ 6 था, ठीक है, यहाँ 6 है और आपसे पूछा इस 6 के विपरीत में क्या होगा, तो आपको क्या करना है, सीधे सीधे 1 से 6 तक नंबर्स देने, 1 से 6 तक नंबर्स देने हैं और जो 3 संख्याएं आपको दिख रही है, जो 3 फेस की वैल्यू आपको दिख रही है, उनको काट देना। जैसे ये 2 है, 2 काट दिया, 5 काट दिया, 6 काट दिया, अपने पास में बचा क्या, 1, 2 और 4। यही क्या होगा आपका आंसर होगा। तो दोस्तों जब भी सिंगल डाइस से क्वेश्चन आए आपको ये करना है कि आपको करना क्या है कि अगर 7 बन रहा है तो आपका जो आंसर होगा, आप ये चीज ध्यान रखिए, अगर 7 जोड़ने से 7 बन जाए तो आपका आंसर फिक्स कभी नहीं होगा, 3 डिजिट में आपका आंसर होगा। अगर 7 नहीं बन रहा तो आपको 7 में से उसको क्या कर देना है, माइनस कर देना। ये था जब आपकी एग्जाम में एक पासा आए तब वाली कंडीशन। अब बात करते हैं कि आपकी एग्जाम में 2 पासे आ जाए, क्या 2 या 2 से अधिक 2 पासे आ जाए। जब आपकी एग्जाम में क्या आ जाए, 2 पासे आ जाए, तब आप क्या करेंगे, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 है, आपके पास में 2 पासे हैं, आपके पास में कितने पासे हैं, 2 पासे दिए हैं आपके पास में। यहाँ पे दिया है 1 2 5, यहाँ दिया 1 2 6। जब 2 पासे हो, रूल नंबर 1 लिख लेना इसे, रूल नंबर 1 लिख लेना, जब दो पासे हो तो रूल नंबर 1 ये कहता है अपना कि जब दो पासे हो आपके पास और उन दो पासों में दो एलिमेंट क्या हो, समान हो, दो एलिमेंट क्या हो, समान हो। एलिमेंट का मतलब कि इनके जो फेस की वैल्यू हो वो क्या हो, समान हो, तो हम क्या कर देते हैं, एक दूसरे को काट देते हैं। और आपसे पूछा गया मान लीजिए 5 के विपरीत क्या है, तो 5 के विपरीत क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। जब दो डाइस हो और उनमें दो दो की वैल्यू सेम हो, जैसे 1 5 यहाँ भी था, 1 2 यहाँ भी था, आपस में हमने काट दिया, इस 5 के विपरीत में क्या बचा, 6। एक रूल तो अपना ये हुआ। सेकंड रूल इसी का ये है, रूल नंबर 2 ये कहता है कि मान लीजिए आपके पास में पासे तो दो ही है, पासे तो कितने हैं, दो ही है, पर अगर हमारे पास जो वैल्यू है, हमारे पास जो वैल्यू है जैसे 1 2 5, ठीक है, यहाँ पे 1 4 3, ठीक है, आपसे पूछा है इस 3 के विपरीत फलक पे कौन सा अंक होगा। आपसे क्या पूछा है, इस 3 के विपरीत फलक पे कौन सा अंक होगा। अब इससे पहले वाला रूल तो ये कहता था कि जब दो दो एलिमेंट समान हो एक दूसरे से काट दो, बाकी के जो दो बच जाएंगे एक दूसरे के अपोजिट बच जाएंगे। पर यहां पे तो ऐसी कंडीशन नहीं है, यहां पे ऐसी कंडीशन नहीं है। तो रूल नंबर 2 अपना ये कहता है कि जब क्या हो, एक एलिमेंट समान हो, ठीक है, एक एलिमेंट क्या हो, समान हो, तो हम क्या करते हैं, उस एलिमेंट को पकड़ेंगे और क्लॉकवाइज घूमेंगे। क्लॉकवाइज का मतलब होता है जिस दिशा में घड़ी की सुई घूमती है। आप क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं, आप एंटी क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं। कैसे, जैसे हमने क्या लिया, इस 1 को लिया, यहाँ पे भी क्या लिया हमने 1, तो हम 1 के अपोजिट में 1 लिख देंगे। इस 1 से आगे बढ़ेंगे, अपने पास में क्या है 5। इस 1 से आगे बढ़े अपने पास में क्या है 5। इस 1 से आगे बढ़े अपन, इस 1 से अपन आगे बढ़े, इस 1 से जब आगे बढ़े अपन, क्या पता कहां बोला था, हाँ, जब हम इस 1 से आगे बढ़े अपने पास क्या है 5, मैंने 5 यहां पे लिख दिया। अब इस 1 से आगे बढ़ेंगे अपन तो 1 से आगे क्या है अपने पास में 4, मैंने ऐसा का ऐसा लिख दिया। इस 5 से आगे बढ़ेंगे अपन क्या आया अपने पास में 2। इस 3 से आगे बढ़ेंगे अपने पास में क्या आया 3। तो देखिएगा दोस्तों, 2 के विपरीत में तो क्या आ गया 3, 5 के विपरीत में क्या आ गया 4, 1 के विपरीत में 1 तो होने से रहा, तो 1 के विपरीत में जो संख्या होगी वो क्या होगी 6 होगी। 1 के विपरीत में जो संख्या होगी वो क्या होगी 6। अब आपसे क्वेश्चन में किसके विपरीत पूछा है, 3 के विपरीत पूछा है, तो 3 के विपरीत अगर पूछा है तो 3 के विपरीत आपका आंसर क्या हो जाएगा 2। तो जब डाइस हो 2, एक एलिमेंट समान हो, क्लॉकवाइज हम घूमेंगे और जो अपने से पूछा उसका आंसर अपन दे देंगे। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं अपन, आगे बात कर लेते हैं अपन कि जब क्या हो, रूल नंबर 3 देखिएगा, रूल नंबर 3 अपना ये कहता है कि जब डाइस तो हो दो डाइस हो, और अगर हमने देखा, इससे पहले हमने देखा कि हुआ क्या था कि अगर एक एलिमेंट समान है तो क्लॉकवाइज घूम गए, दो एलिमेंट समान है दोनों को काट दिए। पर इसमें क्या हुआ कि दोनों डाइस है, उन दोनों में वैल्यू ही क्या है डिफरेंट है। यहाँ पे 1 2 3 है, यहाँ पे 4 5 है। आपसे मान लीजिए पूछा है 5 के विपरीत फलक पे कौन सा अंक होगा, 5 के विपरीत फलक पे कौन सा अंक होगा। तो जब इस टाइप की कंडीशन बन जाए, जब इस टाइप की कंडीशन बन जाए, आपको कुछ नहीं करना, एक कोई से भी डाइस को आप डिलीट कर सकते हैं, या तो इसको रख लें या आप इसको रख लें, दोनों में से आपको डाइस लेना ओनली एक। जब आप एक डाइस लेते हैं, और मैंने इससे पहले आपको समझाया कि आपके एग्जाम में मान लीजिए एक ही डाइस आया है तो आप उसे सोल्व कैसे करते हैं। आप एक डाइस को ऐसा बैठा दीजिए, चाहे आप इसे हटाएं चाहे आप इसे हटाएं, आंसर आपका वही होने वाला है। चलो मान लीजिए मैंने इसको हटा दिया, अब मेरे पास में ये डाइस है, इसको जब मैं मान के सोल्व करूंगा एक डाइस, एक डाइस का हमने रूल पढ़ा है कि जब भी आपके एग्जाम में एक डाइस आए आप आपस में इन तीनों को जोड़ेंगे। अगर आप इन तीनों को आपस में जोड़ते हैं, अगर कहीं पे 7 नहीं बन रहा, अगर कहीं पे 7 नहीं बन रहा तो अपन ने देखा था कि जो आपसे पूछा गया उसको क्या कर लेंगे अपन, 7 में से माइनस कर लेंगे। आपसे पूछा 5, 7 माइनस 5 किया तो आंसर क्या बन जाएगा भाई अपना 2। तो इस 5 के विपरीत में अंक कौन सा था, 2। ठीक है, I hope आपको ये चीजें समझ में आ रही होगी। ठीक है, अगर एक डाइस ऐसा आ जाए, एक डाइस ऐसा आ जाए जिनमें दोनों चीजें ही समान हो, देख लीजिए, देखिए यहाँ पे है 3 4 5, यहाँ पे है 3 4 5, यहाँ पे भी क्या दिया है आपको 3 4 5। ठीक है, यहाँ पे भी दिया है आपको 3 4 5। आपसे पूछ लिया 3 के विपरीत में कौन सा अंक होगा। सेम चीज करनी है, जब दोनों डाइस में वैल्यू समान हो तो भी आपको सिंगल मानना, जब दोनों डाइस में वैल्यू समान नहीं हो तब भी आपको सिंगल मानना है। एक डाइस कोई से कोई छोड़ दो, आपको ऐड करना है। ऐड करने से अगर कहीं पे 7 नहीं बन रहा है तो इस 7 में से अपन क्या कर लेंगे, 3 माइनस कर लेंगे और जो बचा वही क्या होगा आपका आंसर होगा। चलो आज के हम कुछ क्वेश्चंस हैं उनको देखने की कोशिश करते हैं। आज के कुछ क्वेश्चंस हैं उनको देखने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन अपना ये है, 4 बिंदुओं के विपरीत कौन सी बिंदु संख्या होगी। 4 बिंदुओं के विपरीत में बताना आपको कौन सी बिंदु संख्या होगी। सबसे पहले जब भी आपके एग्जाम में 2 डाइस से क्वेश्चन आए, ध्यान रखना है कि उनमें एलिमेंट कितने समान है। देखिएगा 4 बिंदु है, यहाँ 4 के अलावा 2 और 5 है। यहाँ देखिएगा 2 और 5 कहीं दिख रहा है क्या? अगर 2 और 5 दिखता तो हम काट देते। अब 2 और 5 नहीं है तो आपको देखना है कि इन दोनों में समानताएं क्या है। देखिएगा यहाँ पे 5 बिंदु है तो यहाँ भी कितने बिंदु है, 5 बिंदु। मैंने क्या लिखा, इस 5 के विपरीत में कितने बिंदु है, 5। आगे क्या करूंगा मैं क्लॉकवाइज चलूंगा, अपने पास कितने बिंदु आ गए इस साइड में 4, आगे बढ़ूंगा इस साइड कितने बिंदु आ गए 3। मेरे से पूछा क्या है 4 के विपरीत में, तो 4 के विपरीत में मेरा आंसर यहीं पे बन गया, जो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा मेरे में। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर 2 देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 ये कह रहा है आपसे कि देखना 2 शिखर पे है तो तल में क्या होगा। मतलब आपसे पूछा है 2 के विपरीत में कौन सी संख्या होगी। मैंने बताया आपको कि आपको इनमें समानताएं देखनी। देखिएगा यहां पे कितना है 3, यहां पे कितनी बिंदु है 3, तो मैं क्या लिखूंगा 3 के अपोजिट में 3। इस 3 से आगे बढ़ूंगा कितनी बिंदु है मेरे पास में 5, इस 3 से आगे बढ़ूंगा कितनी बिंदु है मेरे पास में 1, इस 5 से आगे बढ़ूंगा कितनी बिंदु आ गई मेरे पास में 2, इस 1 से आगे बढ़ा कितनी बिंदु आ गई 6। अब देखिएगा क्वेश्चन में क्या पूछा है, 2 के विपरीत कौन सी संख्या होगी, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा मेरा सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 5 शिखर पे है, 5 शिखर पे है तो तल में कौन सी संख्या होगी। देखिएगा 5 का विपरीत आपसे पूछा है, आपको दिख रही होगी 4 और 6, 4 और 6 को काट दो, 5 का जो विपरीत बचा है वो क्या बच गया अपने पास में, एक बचा है जो आपके पास ऑप्शन बी में है। ऑप्शन बी वाला क्या हो जाएगा भाई आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि शिखर पे कितना है, 3 है, 3 के विपरीत आपसे पूछा है, 3 के विपरीत आपसे पूछा है। कॉमन एलिमेंट क्या है इन दोनों में, 4, 4 के विपरीत मैंने क्या लिखा 4, इससे आगे बढ़ा 2, इस 7 से आगे बढ़ा कितना 3, इस 2 से आगे बढ़ा 1, इस 3 से आगे बढ़ा कितना 5। आपको 3 का अपोजिट ढूंढना है, आपको 3 का अपोजिट ढूंढना है, तो 3 का अपोजिट क्या है 2, जो ऑप्शन सी में मेरे पास में है वही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि यदि बिंदु एक शिखर पे है तो तल में कौन सा होगा। देखिएगा एक के विपरीत आपसे पूछा है, एक के विपरीत आपसे यहां पूछा है, इसके अपोजिट में कौन सी चीज होगी। तो अगर आप इनमें समानताएं देखेंगे, 2 बिंदु 3 बिंदु 2 बिंदु 3 बिंदु, 2 से 2 और 3 बिंदु से 2 और 3 बिंदु कट जाएगी। एक आपसे पूछा इसके विपरीत, तो इसके विपरीत कितने बिंदु है, 4 बिंदु है जो मेरे पास ऑप्शन सी में है, वही क्या हो जाएगा भाई आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, यदि अंक 4 शिखर पे, 4 का विपरीत आपसे पूछा, इस 4 का विपरीत पूछा है, देखो 5 और 2 से 5 और 2 काट दूंगा तो 4 के विपरीत में कितने बिंदु बचे मेरे पास में, 3। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा भाई आपका सही आंसर हो जाएगा। अब ये अलग क्वेश्चन है थोड़ा सा, जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया उससे थोड़ा अलग क्वेश्चन है। मैंने अभी आपको बताया कि एक डाइस आ जाए उसे कैसे सोल्व करना, दो डाइस आ जाए उसे कैसे सोल्व करना। अब ये कंडीशन यहाँ पे बिल्कुल चेंज है, एक भी नहीं है, दो भी नहीं है, तीन भी नहीं, यहाँ पे तो 3 से ही ज्यादा हो गए। आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको तो क्या करना है, जैसे ध्यान में रखना इन चीजों को जो मैं समझा रहा हूं वो स्टेप समझना। इसके लिए आपको स्टेप 1, आपको मैं कुछ स्टेप्स बता रहा हूं। स्टेप 1, एक ऐसा डाइस लेना है, एक ऐसा डाइस लेना है जिसका अपोजिट आपसे पूछा है। निम्नलिखित में से कौन सा रंग हरे रंग के विपरीत होगा। एक हरा वाला डाइस, सबसे पहले हरा इसमें है क्या, नहीं है, छोड़ दीजिए। हरा है क्या, नहीं है, छोड़ दीजिए। हरा है क्या, यस, इसमें हरा, एक तो इसमें हरा है, एक इसमें। अगर आपको एक डाइस तो वो लेना है जिसमें हरा हो, आप ये भी ले सकते हैं तो आप ये भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक डाइस तो आपको कौन सा लेना है, हरा वाला, ठीक है। स्टेप 2 आपको ये करना है कि इस जो डाइस आपने लिया है ना, जो डाइस आपने लिया है उसमें 3 फेस होते हैं, एक फेस तो आपको मिल गया भाई ये हरा है, इसके अलावा लाल और नीला, लाल और नीला आपको इन सब में देखना है, लाल और नीला इन सब में देखना, अगर कहीं पे मिल रहा है तो सही है, नहीं मिल रहा तो भी सही है। देखो लाल और नीला मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा, चलो छोड़ दीजिए। आपको पहला डाइस तो अपन ने ये लिया। अब इन हरे के अलावा लाल और नीला है ना, इन दोनों में एक चीज तो होगी कहीं ना कहीं, लाल और नीला इनमें है क्या, लाल नीला नहीं है, इसको छोड़ दीजिए आप। लाल और नीला है क्या, हाँ यहाँ लाल है, यहाँ भी लाल है, यहाँ भी लाल है, तो मैं क्या करूंगा इन दोनों डाइस को लूंगा। बाकी आप इसे भी छोड़ सकते हैं, आप इसे भी छोड़ सकते हैं, इन दोनों डाइस को आपको छोड़ना है। अब क्या करना आपको, एक एलिमेंट समान हो तो वो मैंने क्या बताया था, क्लॉकवाइज घूमना। देखिएगा यहाँ पे लाल है तो लाल के आगे क्या लिखूंगा मैं, लाल के आगे क्या लिखूंगा, लाल लिख दूंगा क्या, आगे बढ़ना है मेरे को। इस लाल के विपरीत में लाल आ गया, इस लाल से आगे बढ़ा, नारंगी आ गया क्या मेरे पास में, इस नारंगी का इस साइड आया तो इस लाल से आगे क्या आ रहा अपने पास में, हरा। इस नारंगी से आगे क्या है, बैंगनी, इस नारंगी से आगे क्या है, बैंगनी, और इस हरे से आगे क्या है, नीला। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, हरे के विपरीत क्या होगा। क्वेश्चन में क्या पूछा, हरे के विपरीत में क्या होगा, तो हरे के विपरीत तो मेरा यहीं पे हो गया, नारंगी होगा, जो मेरे पास कहाँ है, ऑप्शन डी में है। यही क्या होगा आपका सही आंसर होगा। जब भी दो से अधिक पासे आए आपको दो ही डाइस काम में लेने, दो ही डाइस काम में लेने हैं। पहला डाइस आपको एक तो वो लेना है जो आपसे पूछा है, वो चीज होनी चाहिए। मान लीजिए आप कह रहे हैं अगर ये हरा है, हरे वाला लूंगा ही नहीं मैं, एक तो ये ले लूंगा, एक ये ले लूंगा, तो इसमें हरे के विपरीत यहाँ पे तो कोई वैल्यू आएगी नहीं ना। आपको तो दो डाइस लेने हैं, उन दो डाइस में पहला एक डाइस तो वो लेना है जिसमें आपसे जो पूछा गया है वो होना चाहिए। एक डाइस तो जैसे हरा पूछा है तो हरा होना चाहिए, और एक जो आप इसके अलावा ले रहे हैं ना, तो जो हरा वाला ले रहे हैं उसके अलावा दो चीजें हैं, उन दोनों में से कोई ना कोई एक चीज समान हो, वो लेनी है आपको, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 3 शिखर पे है तो तल में क्या होगा। 3 के विपरीत आपसे पूछा, देखिएगा 3 कहाँ है यहाँ, आपको देखना 2 और 4, 2 और 4 से 2 और 4 कट जाएगा, 3 के विपरीत में क्या आ जाएगा मेरे भाई 6, जो मेरे पास ऑप्शन डी में है, यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्लस वाले फलक के ठीक सामने कौन सा संकेत है।
प्लस वाले के सामने वही कंडीशन लेनी है। सबसे पहले एक डाइस ऐसा लो जिसमें प्लस है, इसमें है क्या, ठीक है एक, तो हमने ये ले लिया। इसके अलावा प्लस के अलावा एक ट्रायंगल का एक भाग का साइन, ट्रायंगल और भाग कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा, अगर दिख रहा है तो 2 से 2 कट जाएंगे, तो आपको इस प्लस वाले का इसका अपोजिट वैसे ही मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा, भाग या ट्रायंगल कहीं है क्या, इसमें भाग है, तो आप इसी को ले लीजिए। देखो भाग के विपरीत में मैंने क्या लिख दिया, भाग, ये भाग पकड़ा, ये भाग पकड़ा, इस भाग से आगे चला गुणा आ गया, इस भाग से आगे चला क्या आ गया, प्लस। क्वेश्चन मेरे से प्लस ही पूछ रहा है, तो प्लस का जो अपोजिट होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी एक्स क्या हो जाएगा मेरे भाई, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपसे पूछा है 6 शिखर पे है, 6 का विपरीत पूछा। सबसे पहले एक डाइस ऐसा लो जिसमें 6 हो, ये ले लिया हमने भाई। अब इसके अलावा 6 के अलावा 3 और 2, 3 और 2 कहीं दिख रहा है क्या, हाँ यहां दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको ले लेंगे। सेकंड डाइस कौन सा लेंगे, इसको लेंगे। 3 और 2 से ये 3 और 2 कट गया, मेरे पास में इस 6 का विपरीत जो मिला वो क्या मिला, ए, जो ऑप्शन बी में है। कहीं ये कह रहे होंगे कि सर मैं इसको क्यों लूं, मेरे पास में यहां भी तो है ना, इसके अलावा यहां भी तो कुछ है ना भाई, मैं इसको नहीं लेना चाहता, नहीं लेना चाहते आप इसको ले लीजिए। आपसे पूछा 6 के 3 और 2 से 3 और 2 काट, इसमें भी वही बात है, 6 का विपरीत 1 ही आएगा, चाहे आप ये लो, ये लो या ये लो, कोई सा ही कैसे भी लो आप दो डाइस, आंसर आपका सेम ही बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, यदि अंक 1 शिखर पे है तो तल में क्या होगा, इस 1 का विपरीत आपसे पूछा है। अब 1 का विपरीत पूछा है पर इसमें 2 और 4 है, इसमें 2 और 4 है ही नहीं। अब क्या करेंगे, कुछ नहीं करना, एक एलिमेंट तो समान है ना भाई, एक के विपरीत एक तो है ना, ठीक है। इस एक से आगे बढ़े अपना क्या बना 4, इस एक से आगे बढ़े अपना क्या बना 6, इस 4 से आगे बढ़े अपना क्या बना 2, इस 6 से आगे बढ़े अपना क्या बना 5। आपसे पूछा क्या है, एक का अपोजिट पूछा है। अब भाई एक का अपोजिट एक तो होगा नहीं, एक का अपोजिट एक तो होगा नहीं। बाकी मैंने बताया फेज कितने होते हैं, 6 होते हैं। 1 से 6 तक गिनती में कौन सा ऐसा डिजिट है जो यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे 3 नहीं है तो एक के विपरीत एक तो होगा नहीं, एक का विपरीत क्या होगा 3, जो मेरे पास ऑप्शन बी में। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए कि मान लीजिए जो पूछा है वही आपके पास में है, बाकी चीजें समान नहीं है, आप इसका जो आंसर है शॉर्ट में भी दे सकते हैं। इन दोनों में एक ऐसा डिजिट होगा 1 से 6 तक लेके, 1 से जो 6 तक गिनती आती है 1 2 3 4 5 6, जो इनमें नहीं होगा वही क्या होगा आपका आंसर होगा। तो देखिएगा यहाँ पे 1 भी है, 2 भी है, 3 भी है, 4 भी है, 5 भी है, 6 भी है, इसके अलावा सभी चीजें है, इसके अलावा सभी चीजें हैं, इसमें नहीं है तो एक चीज नहीं है अपने पास में 3, तो वही क्या हो जाएगा भाई आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पासे की तीन स्थितियां, तीन स्थितियां हैं, तीसरी अवस्था में दाहिनी ओर कौन सा अंक होगा? मतलब तीसरी अवस्था ये है, इसके दाहिनी ओर मतलब इस साइड कौन सा अंक होगा। इस साइड का मतलब ये है कि भाई 6 के विपरीत आपको बताना है, 6 का विपरीत आपको बताना। क्वेश्चन लैंग्वेज चेंज कर सकता है पर आपको चेंज नहीं कर सकता, आपको तो बस कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है। देखिएगा 3 और 5 है, 3 और 5 है क्या कहीं नहीं है, चलो एक डाइस तो हमने ये ले लिया, इसके अलावा 3 और 5 में से 3 और 5 कहीं है क्या, ये ले लीजिए, ठीक है 3 है, 3 के विपरीत में क्या हो जाएगा 3। आगे बढ़ो 3 के आगे 6, इस साइड आगे बढ़ो 3 के आगे 5, आगे बढ़ो 2, इस साइड आगे बढ़े 2, इस साइड आगे बढ़े क्या आ गया अपने पास में 6। आपसे क्वेश्चन 6 के अपोजिट पूछा है तो 6 का जो विपरीत संख्या हो जाएगी। ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने ssc gd और CET के लिए लिए थे। इनमें से बहुत से ऐसे क्वेश्चन, अभी जो पिछला एग्जाम था उसका अगर आप पेपर देखेंगे तो आप अगर इन क्वेश्चंस को आराम से कर सकते हैं, वो क्वेश्चन भी आपसे आराम से बन सकता है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें दोस्तों, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। चैनल की बेल आइकन भी प्रेस कर दें, उससे क्या होगा कि इसी प्रकार की और भी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तों। Thank you so much guys, thank you.